रोज़ रोज़ वही रोटी, दाल, चावल, सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं और कई बार बच्चे भी जो है ना रोटी खाने को नहीं देखते हैं। घर पे दो तीन रोटी बची हुई है और बच्चे जो है कुछ चटपटा खाने की डिमांड कर रहे हैं तो आप मेरे तरीके से ये नाश्ता बना के उन्हें सर्व कर सकते हैं, जो कि खाने में भी बहुत ही टेस्टी और साथ साथ हेल्दी भी रहेगा। तो समोसा भजिया की जगह पे आप इस तरीके से बची हुई रोटियों का नाश्ता बच्चों को खिला सकते हैं। बच्चे तो छोड़िए, बड़ों को भी ये बहुत पसंद आएगा अगर आप मेरे तरीके से एक बार बना के ट्राई करेंगे तो। तो चलिए इसे कैसे बनाना है मैं आप लोगों को वो बताती हूँ और वीडियो अच्छा लगेगा ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो इस नाश्ता को बनाने के लिए मेरे पास ये दो रोटी बची हुई है। तो इस दो रोटी से हम जो है दो तीन लोगों के लिए आराम से नाश्ता बना सकते हैं। तो आप जो है रोटी ले लेना और इस रोटी को पहले आप करना रोल। तो इस नाश्ते को आप बची हुई रोटियों से भी बना सकते हैं या फिर ताज़ी फ्रेश रोटी है और खाने का मन नहीं हो रहा है रोटी तो भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो रोटी को इस तरीके से आप रोल करना, बराबर करना और फिर हल्के हाथों से प्रेस करते हुए रोल कर लेना। रोटी जब रात की बची हुई होती है तो उसमें रूखापन हो जाता है और जब आप उसे रोल करते हो तो वो रोल टूटता है, लेकिन जब ताज़ी रोटी रहती है ना तो रोल बिल्कुल भी टूटता नहीं है। मैंने जो रोटी लिया हुआ है ये रात की बची हुई है, इसीलिए जो है रोल टूट रहा है। उसके बाद हमें रोल को कट करना है तो आप जो है नाइफ से प्रेस करते हुए कट करना छोटे-छोटे टुकड़े में। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और इसका स्वाद जो है इतना अच्छा लगेगा कि किसी को भी आप एक बार बना के खिला देंगे ना, कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे रोटियों से बनाया हुआ है। तो रोटी को कट करने के बाद इसे हल्का सा मैश कर देना ताकि जो टुकड़े एक दूसरे से जुड़े हुए हैं वो अलग-अलग हो जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा मैश करते हुए नहीं करना, बस हल्का सा करना। तो इस तरीके से रोटी के टुकड़े रेडी हो जाएंगे। फिर हमें इस नाश्ते के लिए घोल बनाना है। तो यहाँ पर मैंने ये चार पाँच चम्मच लिया है अरारोट। अरारोट घर पे नहीं है तो आप यहाँ पर चावल का आटा ले सकते हैं या फिर मैदे का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद इसमें आप डालना आधा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में आप ऐड करना एक चम्मच चाट मसाला और इसमें हम जो है पानी डाल करके घोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधी ग्लास पानी का इस्तेमाल किया हुआ है और गाढ़ा गाढ़ा घोल हमें तैयार करना है। इतना गाढ़ा हमारा घोल होना चाहिए। तो घोल को हम साइड में रख देंगे और अब हम एक मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने लिया हुआ है यहाँ पर बॉयल किया हुआ आलू। तो मैंने ये चार आलू बॉयल करके लिया हुआ है। उसके बाद आप ले लेना गाजर। तो मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की गाजर को छिलका उतार के और फिर कद्दूकस करके लिया हुआ है। गाजर ऐड करने से नाश्ते का स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। इसी के साथ आप इसमें ऐड कर देना बारीक चॉप की हुई प्याज। फिर यहाँ पर मैंने लिया हुआ है हरी मिर्ची बारीक चॉप की हुई। तो मैंने यहाँ पर ये चार हरी मिर्ची लिया है, आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ आप इसमें ऐड करना आधा चम्मच साबुत जीरा।
साथ में ऐड करना आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। हमने हरी मिर्ची ज़्यादा इस्तेमाल किया हुआ है, इस बात का ध्यान रखना और नाश्ते को थोड़ा ना स्पाइसी बनाना, जिससे कि टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। फिर आप आधा चम्मच इसमें ऐड करना जीरा पाउडर, साथ में लेना आधा चम्मच यहाँ पर अमचूर पाउडर और इसी के साथ ऐड कर देना आप यहाँ पर आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर। स्वादानुसार नमक ऐड करना और हरी धनिया डाल करके मिक्स करना। तो जब आप गाजर को कद्दूकस करेंगे ना तो उसमें से जो है जूस निकलेगा। जूस को हम छान के फिर जो है इस्तेमाल करेंगे गाजर को, ताकि हमारे जो डो बना रहे हैं इसमें जो है गीलापन ना हो। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर आप थोड़ा सा लेना, इसे गोल गोल करना और हल्का सा प्रेस करके टिक्की जैसे बना लेना। आप यहाँ पर साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं, कोई अलग डिज़ाइन आप देना चाहें तो दे सकते हैं। इस तरीके से आप बनाते हो तो ये देखने में अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने यहाँ पर ये टिक्की जैसा बनाया हुआ है। सारी जो है टिक्की हमें पहले इसी तरीके से तैयार कर लेनी है। उसके बाद आप लेना घोल, घोल में एक टिक्की को डालना और इसे जो है घुमा घुमा करके घोल में अच्छे से नहला देना। फिर हमें ऊपर से जो है इस पे कोटिंग करनी होगी। तो जो हमने रोटी का टुकड़ा लिया हुआ है इसके ऊपर हम रखेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करते हुए कोटिंग करेंगे, क्योंकि रोटी जो है ना चिपकने में थोड़ा सा टाइम लेगी। तो हल्का सा प्रेस करते हुए आप इसे चिपकाते हो तो अच्छे से चिपक जाती है। जहाँ पे आपको लगे कि जो है रोटी चिपक नहीं रही है वहाँ पे आप हल्का सा घोल लगा सकते हैं। घोल लगा लेने से रोटी हल्का सॉफ्ट होगी और वो जो है तुरंत चिपक जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो सारा नाश्ता आप पहले इसी तरीके से तैयार कर लेना। उसके बाद हमें इस नाश्ता को फ्राई करना होगा। तो फ्राई करने के लिए आप पहले से ऑयल गर्म होने के लिए रखना। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा गैस का फ्लेम मीडियम रखना और नाश्ता फ्राई करने के लिए डाल देना। तो जितना ऑयल में स्पेस है उस हिसाब से आप एक बार नाश्ता फ्राई करने के लिए डालना। जैसे ही आप देखें कि हल्का सा कलर चेंज होने लगा है, कलछी से अलट पलट करते हुए नाश्ते को फ्राई कर लेना। इसे फ्राई होने में छः सात मिनट का टाइम लग जाएगा। जैसे ही आप देखें कि ऊपर से एकदम क्रिस्पी दिखाई देने लगा है, लाइट ब्राउन सा कलर आ चुका है, सारा नाश्ता ऑयल से बाहर निकाल लेना और जो बचा हुआ नाश्ता है उसे भी आप इसी तरीके से फ्राई करना। इस नाश्ते को आप किसी भी अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसे ऐसे ही खाएंगे ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। जब आप इसे गर्मा गर्म खाएंगे तो ये क्रंची रहेगा और हल्का ठंडा होने के बाद ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप रोटियों का नाश्ता बना के अपने घर पे पूरे परिवार के साथ इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नए रेसिपी में। Bye guys.